दोस्तों, भारत में जो trains की मैन्युफैक्चरिंग होती है उनमें इस्तेमाल होने वाले ज़्यादातर wheels Europe से इंपोर्ट किए जाते हैं, लेकिन अब indian railways देश में स्वदेशी रूप से इन wheels के प्रोडक्शन के लिए एक मिशन पर निकल चुकी है। दरअसल यूक्रेन वॉर के चलते हमें wheels की सप्लाई में डिले देखने को मिला था, जिसके बाद wheels की सप्लाई को चालू रखने के लिए चाइनीज कंपनी को 39,000 wheels का ऑर्डर दिया गया था। लेकिन फ्यूचर में इन प्रॉब्लम्स को कैटर करने के लिए रेलवे मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव जी ने भारत में इन रेल wheels के प्रोडक्शन के लिए एक टेंडर फ्लोट किया था, जिससे यूरोपियन और चाइनीज कंपनीज पर निर्भरता पूरी तरह से खत्म की जा सके। इस टेंडर में SAIL, Bharat forge और Ramakrishna Forgings Titagarh के साथ partnership में इन wheels की मैन्युफैक्चरिंग के लिए सामने निकल कर आए हैं। फिलहाल तीन बिड्स को एग्जामिन किया जा रहा है, जिसमें टेक्निकल इवेल्युएशन के बाद फाइनेंशियल बिड को ओपन किया जाएगा। सेलेक्टेड बिडर एक हजार करोड़ रुपए की एस्टिमेटेड कॉस्ट के साथ प्रोडक्शन यूनिट को सेटअप करने वाला है। forged wheel की बात करें तो इन्हें स्पेशल तरह से डिजाइन किया जाता है, जिन्हें रेगुलर indian railways की ट्रेनों की तुलना में हाई स्पीड पर चलने वाली trains के लिए हाई प्रेशर पर बनाया जाता है। रेलवे मिनिस्ट्री के अनुसार देश में हर साल लगभग दो लाख रेल wheels की रिक्वायरमेंट होती है, जिसे पूरा करने के लिए इससे पहले रेलवेज Europe से इंपोर्ट करने पर निर्भर थी। लेकिन अब इस फैसिलिटी को सेटअप करने के बाद LHB coaches, locomotives, high speed और semi high speed Vande Bharat trains के लिए wheels की मैन्युफैक्चरिंग अब भारत में ही की जाएगी। डिफरेंट wheels की रिक्वायरमेंट में से 50% LHB coaches के लिए, 40% locomotive, 7% electric multiple unit और मीमू trains के लिए और 3% wheels Vande Bharat trains के लिए होने वाले हैं। रेलवेज की डिमांड को पूरा करने के लिए सप्लायर के द्वारा फर्स्ट ईयर में चालीस हजार wheels, सेकेंड ईयर में साठ हजार और इसके बाद हर साल अस्सी हजार wheels प्रोवाइड किए जाएंगे। रेलवेज की डिमांड को पूरा करने के बाद सप्लायर इन wheels को इंटरनेशनल मार्केट में भी एक्सपोर्ट कर सकता है। तो दोस्तों, इस पे आपके क्या विचार हैं, हमें comment सेक्शन में ज़रूर बताएं।